यूपी के साहार इंपुर से गिरफतार संदिक्द आतंकी नदीम को लेकर ADG Law & Order Press Conference कर रहे हैं सीधे लिए चलते हैं अभी विवेचना इस सम्मन में चल दही थी, अभी मैंने आपको बताया ये ओनलाइन प्लेट्फॉर्म पे विविन संगटनों से जुड़ा था यहां से फ्लाइक कोड की बारे में पूरी निर्देश जारी कर दिये गए हैं कोई भी व्यक्ति राश्टिय ध्वज के सम्मन में जो लेटेस्ट कोड जारी हुए हैं अगर उससे डेवियेट करता है तो उसके वरुद कानूनी कारवाई विदी सम्मत कारवाई की जाए है इसमें तीन यॉवर्ट जो हैं जौनपुर के हैं और बता हैं बटकना हुदा वाई जीओकर विद्वन्स के वाई उनके इसमें सीवियाई के डिप्टी एसपी रुपेष पर इस्वास्कर कि अखिप का मां दर्च कराया है, और हारों के लगाया है, जिसके नाम से है, वह सब को पता है, कि इसके अतरिक्त उनके द्वारा जो भी सूचना दी गईती थाने में, उसमें हम लोगो ने उती धराओं में अव्योग दर्च किया है, इसका मुख्य उत्तरप्रदेश में विभीन जगों पर आतंकवादी घटना करने की थी मुहम्मद नदीम पाकिस्तान इस्थित अपने हैंडरों के साथ विभीन परकार के ओनलाइल प्लेट्फॉर्म के जरिये जुड़ा था जिससे की वह आतंकवादी घटनाओं को अंजाम दे सके सरपर्थम 2018 में नदीम का संपर्क पाकिस्तान इस्थित आतंकवादी हकीम उल्ला जो की एक जैश्य मुहम्मद का सदस्य है से ऑनलाइन प्लेट्फॉर्म के जरिये हुआ और इसने कालांतर में नदीम को पाकिस्तान और अफगादिस्तान के बिविन गुटों के साथ आनलाइन जोड़ा इसके बाद हकीम उल्ला ने नदीम की पहचान सफी उल्ला नामक व्यक्ति से ऑनलाइन कराया उसके बाद से नदीम लगातार सफी उल्ला से बिविन सोशल मीडिया प्लेट्फॉर्म के जरिये जिहादी गत्विधियों के बारे में चैट करने लगा और यहां तक की उससे प्रेरित होकर नदीम के मन में अफगानिस्तान जाकर जिहाद करने की भावना भी जागरित होई सैफुल्ला ने नदीम को बिविन रेडिकल एलिमेंट्स जोकी पाकिस्तान, बंगलादेश, जम्म कश्मीर एवं UAE में इस्थित्थे से पर्चे कराया तथा इन सभी लोगों से उसका इनक्रिप्टेड चैनल के जरिये संपर्क हुआ नदीम दौरा फेक जीमेल एकाउंट्स, वर्चूल आईडी, टेलिग्राम आईडी, इंडिया से सम्बंदित क्रियेट की गई और उसको उसने अपने पार्क हैंडलर्स को आगिस्तान में भेजा, जिसके कारण वो इसलिए किया गया कि वो अपने डिजिटल फूट्प्रिंट को छिपा सके सैफुल्ला द्वारा ही नदीम को आईडी बनाने के सम्बंद में एक मैनूल ऑनलाइन भेजा गया जिससे की वो आईडी बनाने में निकुन हो सके तथा और शक्ता पढ़ने पे यहां आईडी को ब्लास्ट करके घटना कारीद कर सके इसके अतरिक सैफुल्ला ने नदीम को लोन वुल्फ अटैक के लिए चाकू से वार करने की ट्रेनिंग भी दी और इसके लिए नदीम दौरा कुछ तार्गेट्स भी आइडिन्टिफाई किये गए मुहमन नदीम अफगानिस्तान पाकिस्तान बौर्डर पर इस्थित विभिन हैंडलरों के संपर्क में था जो उसे लगातार भारत में आतंकवादी घटनाओं को कारीद करने है तू प्रेरित करते रहते थे धन्यवाद चोतर प्रदेश के एडिजी लाउन ओर्डर प्रिशांद कुमार को आप सुन रहे थे नदीम की गिरफतारी के बाद उससे जुड़ी हुई महत पून जानकारी साजा कर रहे थे इस वक्त सहारनपूर के उसी गाउं में मौझूद है हमारे सजयोगी मनोझ वर्मया जो नदीम का गाउं है ऐसे में वहाँ पर किस तरीकी की हलचल है क्योंकि नदीम की गिरफतारी हो गई है कई सारे रास खुलने बाकी है मनोझ लेकिन लोग लोगों का क्या कहना है खासत से बात करें और काफी हैरान है इस चीज को सुनकर के क्या नाम है आपका इकबाल यह बताइए कि नदीम के बारे में जैसे आपको पता चला कि अब आपको लगा ऐसा नदीम के बारे में आपकी जब मुलाकात हुई नदीम से कभी लगा है इस मामले में इसको कोई हाथ हो पास में मस्जीद है पंचुटेम नमाज पड़न जाक रहे था नमाज पड़का करने माबाप की सेवा करता केंसाल से माबाप बीमार है खाना भी करें परचून की टेम पास कर रहे हैं तो विचारे जो पैसा था विमारी में लगें के माबाप को घर क्यालत निंगे बहुत खराब हेगी आप पैसा इन पर इतना भी नहीं है जो कि माबाप को कहें अस्पतार में दिखा दें ज्यादा लग खराब हैंगे दर इस ने जब नदीम को गिरफतार किया और उसका फोन जब लिया है तो तब ATS को यह पता चला है कि 2018 से ही वो जैशे मोहमद के जो आतंकी है उनके संपर्क में था और उसके बाद वो फिर आगे इन से जुड़ता चला गया इस सारी चीजे उसके फोन से निकले हैं वो कई ग्रूपों के आप किसी मामले में जगड़े में उसमें कोई प्यार मॉबत तरह ना आज तो पूरे परिवार की बात है कि कोई सामने बात आज तक हाई भी सामने किसी के भी आपका क्या नाम है तन्वीर यह पताई कि क्या आप की मुलाकात होई थी नदीम से कभी देखिए जी सबसे बड में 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 नमाई पड़ता था अपने डांगर थे उनका गाहां स्पूच लिया तो उसके पास इतना समय नहीं था कि वह सोचल मीडिया को फेस्बूक को वट्सबूक में अपने टाइम दे जहां तक मुझे उसके बारे में जानकारी है उसको कह रहे हैं इसको इंगलिस इस इसको पता चला उसके बाद ही पूरी पड़ताल करने के बाद ही एटियस की टीम नहीं पर च्छापे मारी की ते यह चीज हैरान करने वाली है इस चीज को लेकर हम हमारा पूरा गाउं पूरा चेतर पूरा जिला सभी हैरान है कि मतलब वो तो एक साधरन लड़का था तो हम इस चीज को लेकर कि आखिर किस परकार से उसके बारे में वो एक साधरन और मुतलब एक आम आदमी था उसको इन सब चीज का बारे में जहां तक हम पता कि उसको कोई जानकारी नहीं थी जो गाओं वाले हैं वो बिलकुल हैरान है नदीम के बारे में जानकर कि एक जैशे मुहम्मद का वो संदिग्द आतंकी निकला है फिलाल नदीम अभी पुलिस की गिरफ्ट में और जिस तरीके से डीजी लॉइन आर्डर ने भी बताया कि वो 2018 से ही जैशे मुहमद के संपर्क में आ गया था और उसके बाद उसको अलगलग तरीके से टास्क भी दिये गया था तो फिलाल जो इस मामले की इंवस्टिकेशन है वो जारी है और आने वाले दिनों में इस मामले में और भी बड़े खुलासे होंगे मेरी बताईए मैं अभी आपको बताती हूं मैं अभी आपको बताती हूं कि मैंने जोगिंदर जी इनकी तरह आप भी देखें अपने फेवरेट डिबेट को रिपीट कर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे